Everyone, welcome back to paramedical study point. I am Pooja Meena और आज मैं आप लोगों को एक नया टॉपिक लेके आई हूँ, हिंज बॉडी। देखो, इस वीडियो में हम समझेंगे हिंज बॉडी की फॉर्मेशन कैसे होती है। हिंज बॉडी अगर आपको डिटेक्ट करनी है तो उसका कंप्लीट एंटायर प्रोसीजर क्या होता है, तो इस वीडियो में कंप्लीट एक एक डिटेल हम हिंज बॉडी के बारे में समझने वाले हैं। देखो, सबसे पहले क्या होता है कि Heinz body are the haemoglobin precipitate that appear in red blood cells. देखो क्या होता है कि ये आरबीसी सेल्स है, ठीक है। तो आरबीसी सेल्स में क्या होता है कि आप लोगों को पता है हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है, यानी एचबी प्रेजेंट होता है। अब हिंज बॉडी क्या, हिंज बॉडी क्या होती है कि जो ये आर, ये जो हीमोग्लोबिन होता है इसी का एक प्रेसिपिटेट की फॉर्मेशन होती है। नहीं, जब हीमोग्लोबिन का ब्रेकडाउन होगा या इसमें और सब्सटीट्यूट पार्टिकल्स ऐड होंगे, ठीक है, ऐड होंगे या फिर डिलीट होंगे या फिर जैसे भी उसकी स्ट्रक्चर चेंज हो जाएगी तो उससे उसका प्रेसिपिटेशन हो जाएगा। प्रेसिपिटेशन आप लोगों को पता है कि किसी भी मॉलिक्यूल का ब्रेकडाउन हो जाना, ठीक है, ब्रेकडाउन होने के बाद में क्या होता है कि वो इकट्ठा होने लग जाता है, उसका प्रेसिपिटेट बनने लग जाता है, ठीक है, प्रेसिपिटेट नीचे इकट्ठा होने लग जाता है। तो उसी तरीके से ही जो हीमोग्लोबिन होता है वो उसका प्रेसिपिटेट बनने लग जाता है। धीरे धीरे प्रेसिपिटेट क्या होता है, आपस में एग्रीगेट होने लग जाते हैं, ठीक है, ऐसे आपस में अलग अलग प्रेसिपिटेट एग्रीगेट होने लग जाते हैं। जैसे प्रेसिपिटेट एग्रीगेट होते हैं हीमोग्लोबिन्स के, उनको हम क्या बोलते हैं, हिंज बॉडी बोलते हैं, ठीक है। उनको नया नाम दिया, किस क्या नाम दिया, हिंज बॉडी उनको नाम दिया। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि एक्चुअली में हिंज बॉडी किससे बनती है। तो हिंज बॉडी जो होती है वो क्या होती है, हीमोग्लोबिन के प्रेसिपिटेट्स होती है, जो कि कहाँ पे प्रेजेंट होता है, आरबीसी के अंदर। अब ये तो मैंने बता दिया आपको कि वो कैसे बनती है। अब बात करते हैं क्यों बनती है, ठीक है। Due to the metabolic defect cause by the deficiency of G six P D और ग्लूटाथायोन, ठीक है। ये क्यों होती है, क्योंकि एक मेटाबॉलिक डिफेक्ट हो जाता है, किसकी वजह से, जी सिक्स पी डी डेफिशिएंसी। आप लोगों को पता ही हुआ कि जी सिक्स पी डी डेफिशिएंसी होती है या फिर ग्लूटाथायोन की डेफिशिएंसी की वजह से ये जो है डिजीज होती है। उसकी वजह से क्या होता है, हीमोग्लोबिन के प्रेसिपिटेट बनते हैं, प्रेसिपिटेट बनने के बाद में वो हिंज बॉडी में कन्वर्ट हो जाते हैं। I am clear, इतना आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आया तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। एंड एक और इम्पॉर्टेंट बात, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे एक अलग मोटिवेशन आता है। And I will make the more videos for you. अब बात करते हैं कि ऐसा और कब होता है। ये तो मेन हो गई बात इन डेफिशिएंसी की वजह से होता है। अब ये बाकी आपको कब देखने को मिलता है, during therapy with drug such as anti-malarial and sulfonamides, Heinz body formation take place due to the denaturation of the हीमोग्लोबिन, देखो क्या होता है कि इन केसेस में तो नेचुरली ऐसा होता है, एक अलग केस होता है जैसे कि एंटी मलेरिया ड्रग्स किसी को दे दिया, ठीक है, या सल्फामाइड्स किसी को दे दिया, तो वो क्या करती है, दोनों ड्रग्स क्या करती है, हीमोग्लोबिन के स्ट्रक्चर को अगेन क्या कर देगी, डीनेचर कर देगी। डीनेचर का मतलब भी आप लोगों को पता है कि हीमोग्लोबिन का जो स्ट्रक्चर है वो टूट जाएगा। डीनेचर का मतलब क्या होता है, टूट जाना होता है एक तरीके से, आप, आप सिंपल फॉर्म में समझो तो। तो डीनेचर हो जाएगी, डीनेचर होने के बाद में अगेन क्या हो जाएगी, हिंज बॉडी की फॉर्मेशन हो जाएगी। अब देखो क्या होता है कि Heinz body appear as a single, multiple, round, oval और refractile granules in the red cells. ये आपको दिखेगी सिंगल फॉर्म में भी दिख सकती है, यानी एक इस तरीके से एग्रीगेट हो, आपस में मल्टीपल भी ऐसे हो सकती है, ठीक है, और राउंड भी हो सकती है और ओवल भी ये इस तरीके से हो सकती है। साथ में रिफ्रैक्टाइल होती है, रिफ्रैक्टाइल मतलब थोड़ी सी चमकदार ये आपको देखने को मिलेगी। कहाँ पे मिलती है, रेड ब्लड सेल्स के अंदर। तो मैंने आपको बेसिक इंट्रोडक्शन समझा दिया है कि हिंज बॉडी एक्चुअली में होती क्या है, ठीक है। अब इसके प्रिंसिपल को हम समझते हैं कि जो हिंज बॉडी को डिटेक्ट करने के लिए क्या प्रिंसिपल होता है और क्या प्रोसीजर होता है, क्या रिक्वायरमेंट्स हमें चाहिए और स्पेसिमेन कौन सा लेना है हमें, ठीक है। तो फर्स्ट बात करते हैं हिंज बॉडी की प्रिपरेशन की। तो Heinz bodies are seen in wet preparation. Wet preparation में इसको देखा जाता है। When supravital stains, supravital stains like a crystal violet हम यूज करेंगे यहाँ पे। The stain enters red, stain कहाँ एंटर करती है, रेड सेल्स में स्टेन जो है एंटर करती है। कब करती है, जब वो फंक्शनली एक्टिव होते हैं, ठीक है, फंक्शनल कंडीशन में होते हैं। अब क्या होता है कि जो, अ, अपनी crystal vital, crystal violet stain जो है वो क्या करेगी, स्टेन कर देती है रेड ब्लड सेल्स को। अब आपको पता है कि रेड ब्लड सेल्स के अंदर ही क्या है, हीमोग्लोबिन प्रेजेंट है, और हीमोग्लोबिन के प्रेसिपिटेशन से क्या बन रही थी, हिंज बॉडी की फॉर्मेशन हो रही थी, ठीक है। तो एक तरीके से जब हम रेड ब्लड सेल्स को, अ, स्टेन करेंगे या उनको कलर प्रोवाइड करेंगे तो उसमें से कुछ पर्टिकुलर कलर क्या होगा, हिंज बॉडी ले लेगी, ठीक है। यानी हीमोग्लोबिन जो है वो कुछ पर्टिकुलर कलर लेगा, वो कलर क्या होंगे वो अपन, अ, प्रोसीजर में समझेंगे आगे। तो बेसिकली प्रिंसिपल में क्या होता है कि एक वेट, अ, प्रिपरेशन की जाती है सुप्रावाइटल स्टेन के थ्रू, अ, रेड ब्लड सेल्स को क्या करेंगे, स्टेन करेंगे, ठीक है, उनको स्टेन किया जाता है, या आरबीसी सेल्स को स्टेन किया जाता है। स्टेन करने के बाद में आरबीसी सेल्स क्या होती है, स्टेन हो जाती है, और स्टेन होने के बाद में हम वेट माउंट प्रिपरेशन में या स्मेयर बना के उसको डिटेक्ट करते हैं हिंज बॉडी को। यहाँ पे आपको स्पेसिमेन जो लेना है वो एंटी कोगुलेंट स्पेसिमेन लेना है, ठीक है, ईडीटी एंटी कोगुलेंट लेना है या फिर डबल ऑक्सलेट आप वो भी ले सकते हो। तो मोस्ट प्रोबेबली जो लेना होता है आपको ईडीटी एंटी कोगुलेंट ब्लड सैंपल ही लेना है। अब बात करते हैं रिक्वायरमेंट्स की। देखो रिक्वायरमेंट्स में आपको क्या क्या मेन सामान चाहिए, यानी टेस्ट परफॉर्म करने के लिए टेस्ट ट्यूब चाहिए, ग्लास स्लाइड चाहिए अगर आप स्मेयर बना रहे हो तो, कवर स्लिप चाहिए, पार्शियल प्रिपेयर चाहिए, मटेरियल ट्रांसफर करने के लिए, माइक्रोस्कोप चाहिए ऑब्जर्वेशन के लिए।
अब रिजल्ट के सॉरी रिएजेंट देख लेते हैं कौन सा चाहिए। तो आपको नॉर्मल सलाइन चाहिए, ठीक है, सोडियम क्लोराइड जो कि point eight five gram per decilitre के लिए जो यूज़ होता है। और नेक्स्ट चाहिए one gram per decilitre crystal violet चाहिए नॉर्मल सलाइन के अंदर, ठीक है, ये प्रिपरेशन करेंगे। अब बात करते हैं प्रोसीजर की, ठीक है, आपको कैसे टेस्ट को परफॉर्म करना है। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको ऐड करना है five drop of well mixed blood in the test tube, यानी एक टेस्ट ट्यूब आपको लेनी है। इसमें आपको क्या करना है, पाँच ड्रॉप ऐड करनी है ब्लड सैंपल की, ठीक है, जो कि एंटीकोगुलेंट से प्रॉपर मिक्स होना चाहिए। Add ten drops of one gram per decilitre crystal violet reagent mix well. अब जो क्रिस्टल वॉयलेट थी, जो भी स्ट्रेन थी, वो स्ट्रेन को ऐड कर दिया यहाँ पे, ठीक है, इसमें ब्लड सैंपल में स्ट्रेन को ऐड कर दिया। After that keep at room temperature four thirty five sorry twenty five degree Celsius पे आपको रखना है पंद्रह मिनट के लिए, फिफ्टीन मिनट्स के लिए रखना है। Mix and take a drop on a glass slide and cover it with a cover slip. आपने क्या करना है, इसमें से ट्वेंटी फाइव मिनट्स के बाद में ग्लास स्लाइड क्या करना है, यहाँ का वेल मिक्स एक ड्रॉप को यहाँ पे आपको ऐड करना है। ऐड करने के बाद में उसको कवर स्लिप से आपको कवर कर देना है। Then examine under microscope by using the high power objective lens आपको यूज करना है। प्रिपेयर ए ब्लड स्मीयर भी आप प्रिपेयर कर सकते हो, बेसिकली ये भी ले सकते हो इस तरीके से। आपको जो स्मीयर बनानी है कि आपको सिर्फ स्मीयर में देखना है तो इस तरीके से आप टंग शेप की स्मेयर बना के भी आप उसमें ऑब्जर्व कर सकते हो। तब अगर आप स्मेयर बनाते हो तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ऑयल इमर्शन ऐड करना है ताकि आप जब कवर स्लिप लगाओगे तो आप जो भी यहाँ पे स्मेयर है वो अच्छे से आपको ऑब्जर्वेशन हो जाएगी। तो इस तरीके से आप प्रोसीजर परफॉर्म कर सकते हो। जब आप लोग स्टेन कर लेते हो तो स्टेन करने के बाद में क्या होता है, हिंज बॉडी जो आपको होती है वो डीप पर्पल कलर की नजर आएगी, ठीक है, डीप पर्पल कलर की। वरी इन डायमीटर्स, डायमीटर उनका चेंज हो सकता है, जैसे basically one to four micron हो सकता है। And are attach with red blood cells membrane, red blood cells की मेम्ब्रेन से अटैच होती है। जिस तरीके से मैंने आपको ये बता दिया, ये जो आरबीसी है ना, जहाँ पे ऑरेंज कलर से मैंने मार्क करा हुआ है, उसके अंदर जो हीमोग्लोबिन था वो क्या होगा, डीनेचर हो गया। जैसे यहाँ की बात करूँ, यहाँ का हीमोग्लोबिन प्रॉपर था, ये दूसरे आरबीसी जो हेल्दी आरबीसी है, ठीक है, इनका हीमोग्लोबिन प्रॉपर तरीके से वैसा का वैसा है, लेकिन जो ऑरेंज कलर से जो मैंने मार्क किया उनका हीमोग्लोबिन डीनेचर हो गया। डीनेचर होने के बाद है उसने क्या करा, हिंज बॉडी की फॉर्मेशन कर ली थी। डायग्रामेटिक फॉर्म में मैंने आप लोगों को समझा दिया। And that is all about this video. अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में आप हमें इंस्टाग्राम पर भी जाके फॉलो कर सकते हो। उसका इंस्टाग्राम जो हैंडल है वो paramedical study Point के नाम से ही है, वहाँ पे हम आपको मिल जाएंगे। And that's all about this video and thank you so much watching this video.